सो गाइस, राइट क्लिक करेंगे, मेन मेन्यू में जाएंगे, उसके बाद हम कैमरे को सिलेक्ट करेंगे। ये आपको दिख रहा होगा कैमरा वाला ऑप्शन, इस पर क्लिक करेंगे। ऐड ip camera के नीचे आप देखेंगे इनकोड का एक ऑप्शन होता है, उस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे जो है एच टू सिक्स फाइव होना चाहिए और अगर H two six five plus है और बेहतर है। उसके बाद मोर का ऑप्शन है, यहाँ पर आप इनेबल कर देंगे, ऑडियो चैनल सेलेक्ट करेंगे और ऑडियो इनेबल करेंगे। उसके बाद मोर वाला ऑप्शन है, आपको सब स्ट्रीम में भी इनेबल करना होगा। उसके बाद आपको कॉपी करना है, कॉपी पे क्लिक करना है और सारे चैनल को सिलेक्ट करके ओके अप्लाई कर देना है। तो यहाँ से ये होगा कि आपके जितने भी ऑडियो वाले कैमरे होंगे वो इनेबल हो जाएंगे, उनकी ऑडियो इनेबल हो जाएंगी। आप देख सकते हैं यहाँ पर ऑडियो इनेबल हो जाएगी। चैनल दूसरे सेलेक्ट कर लेंगे, आप चेक कर सकते हैं, ये देखिए ये भी इनेबल हो चुका। I hope कि वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा।